कहले बानी जे हम बेटी बना के रखेम बाकी पतोह बना के केकरा पर रखे।
हाँ।
हमार बाबू पटना में पढ़त लन फिर कंप्यूटर के पढ़ाई पढ़त लन।
हम्म।
शादी करब त लइका कह देबे हाँ शादी करब त चाकू काहे लगुए।
तो लड़किया के अब रखेम नु बाबा।
ए लड़किया बिया हम लड़की बना के राखब ओकरा जहाँ मन करी तहाँ शादी करब।
इस वक्त हम Gopalganj में है और Gopalganj का वो जगह जहां पे कि पंचायती के दौरान एक युवक को जो है चक्कू से गोद गोद कर उसके लड़की के पिता है वो मार देते हैं और यही जगह है, आप देख सकते हैं, यहीं पे पंचायती हो रहा था। बाकी पूरा मामला हम जानेंगे, उस युवक के माता पिता है हमारे साथ, इनसे हम जानेंगे, क्योंकि अब जो है लड़की जिस प्रकार से आरती जो है ससुराल वालों के घर में रह रही थी, उसी प्रकार से जो है लड़की अब इन लोगों के साथ रह रही है और लड़की जो है अपने माता पिता का ऊपर जो है फांसी की सजा की मांग कर रही है। इसी के लिए जो है यह चर्चा का विषय बना हुआ है। क्या हुआ था उस दिन? देखिए, जिस जिनका लड़का जो है इस दुनिया में न रहे, उसके बाद जो है अब सदमे में चली गई है माँ। पिताजी, आपको कैसे पता चला कि बेटा के साथ ऐसा हो गया?
वो संडे के दिन मालूम पड़ा।
संडे के दिन।
हाँ, संडे के ही काम हुआ था।
तो आपको पता था कि आपके दरवाजे पे पंचायती आ रही है?
ना ना, ये पंचायती कुछ नहीं था। वो शॉर्ट कट में बोला था लोग जे एक गांव में आदमी जो दोस्त होता है ना, वो बोला जी तुम्हारे लड़का का सीरियस है।
तो आप हम्म हम्म हम्म
फिर मैं घर पे पूछा, फिर बताया लोग जी वो चाकू को लगा है, वो थोड़ा सा लगा है, जो इलाज चल रहा है Gopalganj.
हम्म हम्म।
बस यही दो दिन तक यही बातें करते करते मैं आया। वो तो कल का उसी दिन का कहानी ख़त्म था, संडे का।
अच्छा, मतलब आप ड्यूटी में थे?
न, हाँ?
आप ड्यूटी में?
ड्यूटी में नहीं, मैं वो निकला हूँ उसी दिन संडे को ही निकला छः साढ़े छः बजे हैदराबाद से।
हम्म हम्म।
आज आया हूँ।
मतलब आप हैदराबाद में काम करते हैं?
हाँ।
और हैदराबाद में पिता जो है वो काम कर रहे हैं और दरवाजे पे पंचायती हो रही है, उसी के दौरान जो है बेटा को चक्कू मारा जाता है, वो भी लड़की के पिता के द्वारा, जो इनकी प्रेमिका है उनके द्वारा जो है उनके पिता के द्वारा ये सब घटना की जाती है। उस समय क्या हुआ था माता जी?
यही पर चाकू लगुए।
यहाँ बैठा हुआ था?
हाँ ओ जो हम बैठल रहनी।
तो क्या ऐसा बोल दिया था या क्या हो गया था कि उसको चक्कू?
कुछ ना, कुछ हमार बाबू ना बोलवन। ये जो जे आए रहे उ बोलवा हुआ हमरा बाबू के।
हम्म
हाँ अपना बाबू को बुलावा, हम बुला देई। सब लोग तो इहे लोगवा न रहुए, हम का जानी जे चाकू लग।
हम्म
बोलावल गो त।
कौन कौन थे?
धनेश्वर जी।
हम्म, मुखिया भी थे?
ना।
गांव के लोग थे?
हाँ।
उस समय लड़की कहाँ थी?
हैं?
लड़की
लड़की यही जगह हाँ।
यही जी थी लड़की उस समय। तो हाँ हाँ वो तो हम जान रहे हैं कि इसी गांव की लड़की है, लेकिन लड़की उस समय पंचायत में विरोध नहीं की कि हम इसी के साथ रहेंगे।
यही गाँव के हैं।
घर में रहे लड़की।
आपके घर में?
हाँ वही घर में रखा रह।
तो पहले ही से आपके घर में आ गई थी क्या?
ना हमार बाबू आ गवन ओकरा बाद से अइली।
मतलब लड़का को जब ये घटना हो गया उसके बाद आई?
ना घटना यही जे भवे रही तबे भवे पहले का रहे लड़की।
हाँ। अच्छा, मतलब लड़की जो है पहले ही आ गई थी, मतलब ये लोग प्लान किया था क्या कि हम भाग के शादी करेंगे?
इतना मालूम नइखे। इतना मालूम नइखे हमरा से शादी करे जात रहले कहाँ जात रहे लो। इतना मालूम नहीं एक कुली के हम फेरा में रहबे ना कइनी ह।
हम्म।
हम सीधा अपन बाबू गए रहन बाजारी में हमार बाबू पटना में पढ़त रहन फिर कंप्यूटर के पढ़ाई पढ़त रहन बैग लेके जालन आवेलन।
हम्म। हम्म।
फिर भी ओ दिन तनी चल गवन दिन में तो हम गई तो बुला ले।
मतलब उस दिन भी दिन में गया था पढ़ने ही बैग टांग के?
हाँ तो हम गई तो बुला ले। हमरा मन में का भउए बाबू के गई तो बुला ले। बोला
मतलब आप ही पंचायत में बुला के लाई उसको?
हाँ पंचायत में हम अपने मने नइखी ले आइल।
हम्म।
जौन आदमी आइल बा तौन कहले बा जे अपन बेटा बुलावा। तब हम बोलले बानी न त हमर बाबू ना आइतन जौन वार्ड में अमित बाड़न उनका आवन त कहे के चाही नु जे दूगो आदमी पर पंचायत ना होई।
हम्म।
आय लइका ना आई अबे चाहे तीन जना रहुए तबो कहत लो लइका ना आई।
हम्म। हम्म।
लड़की जबे तो लड़की रख लड़की रख आदमी पूरा बट रहे तो पंचायत हुई। ई नु लागेला।
बिल्कुल।
लेकिन लइका बोलवा के पूछी जे है जो शादी करब तो लइका कह देबे हाँ शादी करब तो चाकू काहे लगुए।
मतलब लड़का केवल बोल दिया कि हम शादी करेंगे तो चक्कू मार,
तो फिर चाकू काहे लगुए बोजी के बाप आके लइका के चाकू मार देवे।
मतलब पीछे से आके मार दिया।
आगे से हेजू हेजू हम बानी होजू से आके एमे घोप देवन।
अच्छा, तो अब लड़की को आप लोग रखेगी बहू बना के?
केकरा पर?
तो तो कह रही है कि अब जिएंगे मरेंगे आप ही के घर में।
तो आपे घर त केकरा पर रहियन हमर बाबू तो गइलन।
तो अब क्या होगा उसका?
आय
अब तो अपने माता पिता को कह रही है कि फांसी की सज़ा होना चाहिए, हम रहेंगे तो इसी के घर में रहेंगे।
हम कहले बानी गइल बाड़ी अभिन गइल बाड़ी नु बात विचार होता ओकरा बादे नु कोनो बात होई। एबरा तो हमरे घर में रहली ह हमरे घर से गइल बाड़ी।
तो मतलब अब तो बेटी बना के रखिएगा ना।
हम त कहले बानी जे हम बेटी बना के रखेम बाकी पतोह बना के केकरा पर रखेम।
हाँ। बिल्कुल।
बेटी बनाएम तो हम कहीं विदा करम।
हम्म।
एके हमरा कुछु चाही हम ई कह बेटी बनाएम तो विदा करम नु हम केतना दिन घर में रखेम।
हम्म। बिल्कुल।
आय
तो देखिए लड़की जो है अभी कोर्ट गई है, बाकी बाबा है। बाबा आप थे उस दिन, कहाँ गए थे?
ना रहनी ओइजा दू जैसे दू जना लइका एइजा बा दू जना ओइजा बा ओइजा।
बताइए? इतने बाबा जो है अभी जिसके बाबा हो सामने, अब जो इन पे क्या बीतता होगा। आपका पोता था ना, बताइए इतना मतलब जवान पोता को सामने अगर इस प्रकार से गांव में, वो भी अपने दरवाजे पे अगर किसी के द्वारा इस प्रकार से घटना का अंजाम दिया जाए तो बताइए उस दादा पे क्या बीतता होगा।
हाँ।
दिन भर जो है सारे परिवार के लोग वो सदमे में हैं और दिन रात जो है उसी ख्याल में डूबे हुए हैं। जरा समझ सकते हैं आप कि अगर किसी के दरवाजे पे इस प्रकार से घटना हो जाए तो क्या होगा। क्या हुआ था बाबा, आपको कुछ पता चला?
ना उ हमरा कुछ पता ना हमर तबीयत ठीक ना रहे ना होश में हम रहनी हम।
हम्म,
एगो हाला सुनी कि हाँ उ आइल बालू बोलावल हलू आइल ह और तुरंत आके छुरी मरलस ही ह।
हम्म,
तो छुरी मारला के बाद मान ली कि हम आइल बानी उहे से दौड़ के एइजा तो लेके गइल बालू अस्पताल में।
हम्म। तो लड़किया के अब रखे नु बाबा?
ए लड़किया बिया हम लड़की बना के राखब ओकरा जहाँ मन करी तहाँ शादी करब।
हम्म,
हाँ अब कौना लइका से शादी करब हम।
बिल्कुल।
हैं
तो लड़की अब तो आप बोल रहे हैं कि माता पिता को फांसी होना चाहिए,
बोलतिया तो बोलू हमरे को ऊपर वाला जानिए कि कौन कौन गलती हमनी के में बा कौन गलती वो लोग में बा। अब वही विचार करेंगे।
वही विचार करें। क्या सजा की मांग करेंगी आप ऐसे ऐसे दरिंदों के खिलाफ जो इस प्रकार से घटना को अंजाम दिया है? कैसा सजा का मांग करेंगी?
का करी हम हमार बाबू ना अइहन फेरू हमरा बाबुए के दे दिलो। आई बाप हमरा बाबुए के दे आई बा आई बा आई बा आई बा।
चुप हो जाइए। तो देखिए ये माता पिता हैं अभिमन्यु के, और जो ल-, अ, लड़की है अंकिता वो अभी कोर्ट में गई है। कोर्ट में जो है उसका एक सौ चौंसठ का बयान है, वो बयान देने गई है। बाकी जो है इस वीडियो के माध्यम से आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय बिहार।